नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है abu dhabi t10 का सुपर लीग का मैच जो खेला जाएगा मराठा अरबियंस वर्सेस QALANDARS के बीच। गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा मराठा अरबियन एक मैच विन किया, दो मैच लूज किया एंड QALANDARS अपना तीनों मैच विन किया। तो दोनों टीम का स्ट्रेंथ एंड वीकनेस कहाँ है एंड गाइस आपको grand league and small league के टीम क्या बनाना पड़ेगा, कैसे बनाना पड़ेगा एंड किस बेसिस से बनाना पड़ेगा, हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मेक श्योर करना आप वीडियो अंत तक देखो। वेन्यू होगा अबू धाबी में, एवरेज स्कोर 115 के करीब बनेंगे गाइस। अब अगर यहाँ पे गाइस एवरेज स्कोर से ज़्यादा बनता है 120 तक तब चेजेबल है, बट 130 पार होने से डिफिकल्ट हो जाएगा चेजिंग टीम के लिए, अदरवाइज चेज होना चाहिए आइडियली। QALANDARS की तरफ से टॉम बेंटन गाइस लास्ट तीन इनिंग्स छिहत्तर थर्टी फोर्टी फाइव अच्छे खासे इनिंग्स है। शार्जिल खान लास्ट मैच में चले नहीं, स्पेशली शार्जिल खान बहुत इंपॉर्टेंट है अगर टारगेट 120 के नीचे रहेगा। एंड गाइस ये चेजिंग में थोड़े ज़्यादा बेटर खेलेंगे बिकॉज बहुत ज़्यादा अटैकिंग बैट्समैन आइडियली है नहीं शार्जिल खान, बट एक, अ, टेक्निकली बेटर बैट्समैन है जो रन कर सकते हैं। सोहेल अख्तर बहुत अच्छे बैट्समैन है एंड बहुत ही फॉर्म में है, इकहत्तर सत्ताईस तैंतीस। लास्ट मैच में आसिफ अली को बैटिंग मिला, दो रन किया था, बेन डंक जीरो किया था। अब मैं आता हूँ इनके बॉलिंग अटैक में, जो इनसे शाहिद अफरीदी लास्ट दो मैच में आया था, लेग स्पिन बॉलिंग कर रहे हैं, आफ्टर पावर प्ले बॉलिंग कर रहे हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट बना देता है शाहिद अफरीदी को आपकी टीम में लेने लायक। दो चौदह एक, दो सोलह दो लास्ट दो इनिंग्स में। एंड गाइस ये जब आया तो थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेंथ भी बढ़ा है QALANDARS बॉलिंग अटैक का। सुल्तान अहमद बहुत अच्छा बॉलिंग कर रहे हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स जो इतने भी एसोसिएट्स कंट्री होते हैं गाइस उनके पिचेस में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बहुत हेल्पफुल होता है बिकॉज पिच थोड़ा ड्राई होता है, जो है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स का अन मतलब एक आधा बॉल टर्न हो जाता है जो दिक्कत होता है बैट्समैन को। समित पटेल एक ही मैच खेला, आ, ए दानियल अब बहुत कुछ ज़्यादा इंपैक्ट है नहीं, लास्ट मैच खेले भी नहीं। अब्दुल्ला उमरजाई का एक दस जीरो, दो ग्यारह जीरो एंड एक सत्रह जीरो, वो बहुत कुछ खास किया नहीं अब तक सीजन में। सोहेल तनवीर अगर आप देखोगे पाकिस्तान ओडीडी उठा के भी वहाँ पे भी फॉर्म में नहीं थे, इधर भी गाइस एक भी मैच में विकेट नहीं लिया। क्रिस जॉर्डन मस्ट पिक है, रीजन इन्होंने हर एक देश में ऑलमोस्ट t10 T20 वगैरह खेल के रखे हैं, बहुत एक्सपीरियंस है, अच्छे खासे बॉलर है। फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करेगा तो कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो अपनी टीम के। तो गाइस अभी भी अगर आप लोग चैनल में न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना यूट्यूब वाले, एंड नोटिफिकेशन बेल दबा देना बिकॉज आफ्टर यहाँ पे आपको सभी वीडियोस मिलेंगे, डोमेस्टिक इंटरनेशनल बीबीएल जैसे कवरेज एंड छोटे छोटे लीग्स एंड बहुत जल्द नेपाल में जो, अ, नेपाल कतर टूर करने वाला है गाइस उसका भी मैं वीडियो आपको दूंगा। सभी मैचेस के कवरेज मिलेंगे international national. TELEGRAM LINK description में है गाइस, और आप सर्च भी कर सकते हो fantasyduniya, ये है यूज़र नेम गाइस, इससे सर्च करना आ, तो आपको एकदम करेक्ट वाला आ, आईडी मिल जाएगा। अदरवाइज गाइस आप दूसरे जगह भी जा सकते हो, तो इस नेम से सर्च करना सिंपल है, fantasyduniya स्पेलिंग फिर डबल ए होगा एंड इलेवन, fantasyduniya इलेवन गाइस हमारे यूज़र नेम है, इससे आप सर्च करके भी ज्वाइन हो सकते हो और डिस्क्रिप्शन में मैं डायरेक्ट लिंक भी ऐड कर दूंगा, वहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हो। मराठी अरबियन की तरफ से मोहम्मद हाफिज़ इकसठ पाँच उन्नीस रन, ठीक है, एंड एक ओवर इक्कीस जीरो। अब्दुल शकूर का फॉर्म थोड़े ऑन एंड ऑफ रहा, बट लास्ट मैच में थर्टी फोर किया था। लॉरी इवंस, अब समझो इनका बात, ठीक है, इन्होंने लास्ट मैच में हाफिज एंड शकूर ने गेम खत्म कर दिया था, उसके आगे तक जावेद अहमदी ओपन आ रहे थे। देखो जावेद अहमदी ओपन नहीं करेंगे, इसका रीज़न है इनका स्ट्राइक रेट बहुत गिर, गिर गया गाइस। तो कौन हो सकता है? अब्दुल शकूर कर रहेंगे, अच्छा खेल रहा है, मोहम्मद हाफिज़ करेंगे। वन डाउन खेलने वाले लॉरी एवंस, because अगर खेलते हैं लॉरी एवंस तो यही वन डाउन आएंगे। एंड शोएब मलिक को लास्ट मैच में चांस दिया गया था, मोस्ट प्रोबेबली शोएब मलिक अपना टू डाउन पोजीशन जो आइडियली इनका इंटरनेशनल मैचेस में भी रहते हैं तो वहाँ पे खेलेंगे। मुसाद्दिक हुसैन फिर थ्री डाउन खेलने वाला है, जो गाइस एक मैच में पैंतीस का योगदान, एक मैच में एक रन, एक ओवर में बहुत मार खा गया था। Basically right arm off spin जितने भी बॉलर्स है गाइस बहुत ज़्यादा रन कंसीड कर रहे हैं, तो थोड़ा दिक्कत है इनको लेना। ईशान मल्होत्रा लास्ट मैच में दो ओवर डाले थे, कुछ खास किया नहीं, उसका आगे के मैचेस में छः एंड आठ। यामीन अहमद जाई इस टीम के लिए I think main bowler के रूप से आएगा इस मुख्तार अली एंड यामीन अहमद जाई दोनों को ऑलमोस्ट एक आधा मैचेस में विकेट मिला है, एक एक करके यहाँ पे दो मैच में एक एक विकेट है यामीन का। सोम्पल कमी अब तक विकेट लिया नहीं। मुख्तार गाइस अच्छा बॉलिंग डाल रहे हैं, खास करके मुख्तार अली एक स्लोअर वन भी डाल रहा है। एंड गाइस आप देखोगे यामीन अहमद जाई एंड मुख्तार अली को आठ एट एंड नौ आठ एंड नौवा ओवर डालते हुए, तो ये दोनों आपके लिए डेथ भी कर देंगे। सोहाग गजी <coughs> सॉरी एक सत्रह एक एंड एक पंद्रह जीरो। प्रवीण तांबे को लास्ट दोनों मैच में ड्रॉप किया गया अपनी टीम से। मैं अब आता हूँ एनालिसिस सेक्शन में। मराठी अरबियंस का इस bowling not so well and हाँ मैं आपको एक चीज़ बता दूंगा, आफ्टर टॉस मैं फाइनल टीम टेलीग्राम पे ही दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल आप जरूर से ज्वाइन हो जाओ, वहाँ पे आपको आफ्टर टॉस टीम मिलेंगे एंड फ्यूचर के सीरीज के अपडेट भी मिल जाएगा बहुत ही जल्द, तो इसलिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। Marathia bowling not so well, batting decent है। कलंदर का गाइस बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों डिसेंट है एंड चेजिंग will be की। एक चीज़ मैं बताऊंगा कि अगर कलंदर ने चेस किया तो बहुत इजी चेस कर लेगा, अगर मराठिया अरबियन चेस किया तो मैच थोड़ा मतलब वो फंसने वाला लायक होंगे, बट I think Qalandar जीतने वाले हैं बिकॉज कलंदर का जो बैटिंग है गाइस टॉप थ्री बहुत ज़्यादा अच्छे फॉर्म में है एंड मराठा का थोड़ा पेस ऑन एंड ऑफ हो जा रहा है। और अगर आप बॉलिंग भी कंपेयर करोगे, कलंदर के पास शाहिद अफरीदी, सुल्तान अहमद एंड एक क्रिस जॉर्डन है, जो तीनों फॉर्म में है गाइस। सिर्फ इंटरनेशनल एक्सपीरियंस इन दोनों का, तीनों का एक्सपीरियंस नहीं है, ये तीनों फॉर्म में भी है। एक्सपीरियंस तो सोहेल तनवीर का भी है बट फॉर्म में नहीं है। अगर आप मराठे अरबियन के पास आते हो तो इनके पास सभी न्यू न्यू बॉलर यामीन अहमद जाय, सोमपाल कामी, मुख्तार अली, एस गाजी, प्रवीण तांबे तो खेले नहीं फिलहाल, तो इनके पास वो बॉलिंग अटैक है नहीं जो रोक सकेगा कलंदर को एंड I think Qalandar इस मैच को जीतने वाले। Safe captain Tom Banton, Sohail Akhtar, दोनों के सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन है बिकॉज सोहेल अख्तर बहुत कंसिस्टेंट है, ऑलमोस्ट हर मैच में इन्होंने थर्टी रन किया है। टॉम बेंटन ओपन भी करेगा, अटैकिंग खेलेगा एंड ओपनिंग के पास बहुत कुछ खास है नहीं बॉलिंग लाइनअप, सभी मीडियम पेसर्स वगैरह है, तो टॉम बेंटन एक अच्छे चॉइस है। शार्जिल खान चेजिंग में जरूर as a vice captain try करना बिकॉज कंसिस्टेंटली स्कोर कर रहे हैं, हो सकता है कि टॉम बेंटन एंड शार्जिल खान ही खेला खत्म कर दे, तो शार्जिल खान को यूज़ कर सकते हो। मोहम्मद हाफिज़ भी एक सेफ पिक है, बट ओपोनेंट के पास याद रखना तीन जो फ्रंट लाइन बहुत ही इन्फॉर्म बॉलर्स है, क्रिस जॉर्डन, सुल्तान अहमद जो शुरू में डाल रहे हैं, फिर शाहिद अफरीदी जो वन चेंज आएंगे, तो ये तीनों अच्छे बॉलर है, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके अभी के अभी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाओ। आफ्टर टॉस फाइनल टीम मिलेगा आपको टेलीग्राम पे। मैं आपके सामने टीम क्रिएट करने वाला हूँ। देखो मेरा सिचुएशन समझो, पहले मैं एक टीम क्रिएट करता हूँ जो रैंडम टीम होगा। अब्दुल शकूर रहेंगे हमारे पास, हमारे पास रहेंगे मोहम्मद हाफिज़, टॉम बेंटन रहेगा, रहेगा शोएब मलिक। अब समझो हाँ यहाँ से हम लोग शाहिद अफरीदी को ले लेंगे। मुख्तार अली को तभी लेना अगर इनका बॉलिंग फर्स्ट हुआ, मतलब चांस लेना मुख्तार अली से, ऐसा नहीं कि लेना ही पड़ेगा, चांस तभी लेना अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ। चेजिंग में आई डोंट थिंक कि आपको मुख्तार अली लेना चाहिए। एंड इनका क्रेडिट कितना है, नौ क्रेडिट है, नौ क्रेडिट में आप एफोर्ड नहीं कर पाओगे कोई भी प्लेयर। क्रिस जॉर्डन मेरी टीम का मस्ट पिक है। अब सुल्तान अहमद को मैंने ले लिया एंड हम लोग गाइस तीसरे बॉलर किसको लेना है, अगर देखो यहाँ पे आप चांस ले सकते हो तनवीर के साथ अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ, आप चांस ले सकते हो यामीन अहमद जाई के पास अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ, जिसका भी बॉलिंग फर्स्ट होगा यहाँ से उनको ही लेना, अदरवाइज दूसरे प्लेयर को लेना नहीं। मैंने फिलहाल यामीन अहमद जाई को लेना है। फिर अगर आप यहाँ से अगर देखते हो कोई खास चॉइस है नहीं एंड यहाँ से अगर आपको लेना है गाइस बेन डंक को, अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ ट्राई कर सकते हो, बट बहुत कुछ फास्ट खास फॉर्म में नहीं है, अगर टॉप ऑर्डर में रोटेट किया जाता है तब लेना। शार्जिल खान आपकी टीम के मस्ट पिक होने वाले। फिर आपके पास क्रेडिट इश्यूज हो जाएगा, आपको लॉरी इवन चाहिए। देखो सेवन पॉइंट फाइव क्रेडिट बचते हैं तो यहाँ पे आपको कॉल लेना पड़ेगा, आपको शोएब मलिक को लेना है क्या नहीं लेना है, ठीक है। तो ये हम लोग आफ्टर टॉस ही डिसाइड कर पाएंगे। तो आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगा, बट क्रेडिट इश्यूज है, बट ये मैच अच्छा खासा है बिकॉज आपको सोहेल अख्तर यहाँ से लेना है। तो आप, आप एक चीज़ जरूर कर सकते हो कि शोएब मलिक को ड्रॉप करके सोहेल अख्तर को ट्राई कर लेना। फिर आपके पास आठ क्रेडिट होगा तो किसी को भी ले लेना, ए दानियल जैसे, ठीक है। आपको आफ्टर टॉस फाइनल टीम मिलेगा। बट एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा कि Sultan Ahmed, Chris Jordan and Shahid Afridi, ये तीन एंड यहाँ से गाइस ये तीन, ये इनको हिलाना नहीं है, ठीक है, ये बेसिक है आपकी टीम के। फिर मोहम्मद हाफिज़ हो जाते हैं, अब्दुल शकूर। अब देखो मैंने लॉरी इवंस क्यों लिया, इन्होंने इनको मुझे 8.5 क्रेडिट से मिल गया है। आई थिंक ये बहुत अच्छा क्रेडिट सेवर है 8.5 क्रेडिट में, जो आई थिंक वन डाउन खेलना चाहिए।
तो इसलिए ये मेरा कोर टीम रहेगा जहाँ से मैं चेंज करने से ये दानियाल को चेंज कर सकता हूँ। एंड शोएब मलिक को मैंने फिलहाल नहीं लिया, ये आफ्टर टॉस आपको कॉल लेना पड़ेगा और शोएब मलिक लेना है या नहीं लेना है। बट हाँ, अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग हुआ तो आप जरूर शोएब मलिक को ट्राई करो, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। एंड गाइस ये बैटिंग से भी आपको पॉइंट देने वाले हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाओ। Thank you guys.